Assalamu alaikum आज मैं आपके साथ share कर रहे हैं कलेजी की recipe आज हम हम कलेजी त्यार करने जा रहे हैं पोछोः मज़ेदार चट्पती सी और जल्दी से चट पर त्यार होने वाली कलेजी की recipe मैं आपके साथ share कर रहे हूं इसके साथ हुमें कुछ tips भी आपको बताऊंगी कि साथ यह बेल बटन भी तबाह देजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियो आपको फोरी मिल सके और अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर या फेस्बुक पर फॉलो करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं तो चलिए पर शुरू करते हैं आज की रेसिपी बिस्मिलायर रहमानी रहें एक किलो हमने ये वीफ की कलेजी ली है आप चाहिए तो इसकी जगा पर मतन या चिकन की कलेजी भी ले सकते हैं सेम तरीका यही रहेगा एक कप कुकिंग ओईल है अगर गिराम में देखें तो 125 गिराम ये कुकिंग ओईल है एक दर्मियानी साइज की प्याज लिए उसका हमने सलाइसिज में कट कर लिया तू टेबिल स्पून अधरक लसन का पेस्ट है तू टेबिल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट है चार से पांच हरी मिर्चे लिती उसका हमने पेस्ट बना लिया एक कप दही है अगर गिराम में देखें तो तकरीबन 125 गिराम ये द रही है, quarter teaspoon हल्दी पोडर है, देर टेबल स्पून यानि one and a half टेबल स्पून धनिया पोडर है, one टेबल स्पून लाल मिर्च पोडर है, मिर्च आप अपने टेस्ट के साफ से कम्यों भढ़ती कर सकते हैं, one teaspoon भुनावा जेरा पोडर है, थोड़ा सा हमने जेरा लिया था, उसक सुकी मेथी है, one teaspoon गरम मसाला पोडर है, one tablespoon नमक है, या हजबे जूरत नमक ले लिजिए, सबसे पहले हम oil डालेंगे, अब प्यास शामिल कर लेते हैं, प्यास को हमने ब्राउन करना है, प्यास ब्राउन हो चुकी, अब इसके अंदर अधक लशन का पैस शामिल कर रहे हैं, हाली मिर्ज का पैस शामिल कर रहे हैं, अब हम इसे एक मिर्ण भूनेंगे, ये भून चुका, अब इसके अंदर हम कलेजी शामिल कर रहे हैं, लाल मिर्च पोडर शामिल कर रहे हैं, अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे, हमने इसको इतना भूनना है, कि इसका ओइल सेपरेट हो जाए, अलग हो जाए, और मसाला इसका अच्छे से भून जाए, इसमें हमने नमक अभी एड़ नहीं करा, अगर आप इस वक्त इसमें नमक एड़ कर देंगे, तो कलेजी बहुत जादा हार्ड हो जाएगी, सॉफ्ट नहीं बनेगी, अगर सॉफ्ट कलेजी बनानी है, तो नमक को आपने बिल्कुल तैयारी पर लास्ट के अंदर ही एड़ करना है, यह आप देख सकते हैं, इसका ओईल सेपरिट हो चुका है, अच्छे से मसाला इसका भून चुका है, अब इसमें हम दही शामिल कर रहे हैं, इसे हम मिक्स कर देंगे, अब हम इसे 10-15 मिंट के लिए गलने के लिए रख देंगे, और गेस को आपने मीडियम टू लो पर रखना है, यह जितनी भी कलेजी हम त्यार कर रहे हैं, यह मीडियम टू लो पर ही त्यार कर रहे हैं, पंद्रा मिंट हो चुके अब हम इसे देख लेते हैं अब हम इसके अच्छे से बुनाई करेंगे अब यह बुनाई हो चुकी है सुक्य भी मेथी शामिल कर लेते हैं बुनावा जीरा शामिल कर रहे हैं गर्मसाला पोडर शामिल कर रहे हैं नमक शामिल कर रहे हैं बिक्स कर लेंगे अब यह बुनाई हो चुकी है कलेजी हमारी तयार हो चुकी है अब लास्ट के अंदर इसमें हम बारी कटावा हरा दनिया शामिल कर रहे हैं mix कर लेंगे यह हमारी कलेजी तयार हो चुकी है तो देखा दोस्तों आपने कितनी मज़ेतार सी हमारी सॉट सी कलेजी तयार हुई है इसमें हमने पानी बिल्कुल शामिल नहीं करा पानी शामिल करने से भी बास बगग कलेजी हार्ड हो जाती है और नमक तो आपने लास्ट में ही एट करना है क्योंकि नमक अगर आपने स्टार्टिंग में शामिल कर दिया तो कलेजी आपकी सौफ नहीं बनेगी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लेगे तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए साथ ही बेल बटन वो भी तबाह दीजिए ताके हमारी तमाम अने वाली वीडियोज आपको फोरी मिल सकें और अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर या फेस्बुक पर फोलो करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं इजाज़त दीजिए दौओं में आद रखे कर अल्ला हाफीज